हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। तो दोस्तों दोबारा से लेके आया हूँ आपके एक और पेनी स्टॉक जो करेंटली मात्र 19 पैसे में ट्रेड कर रहा है और मेरे हिसाब से आपको एटलीस्ट बहुत अच्छी return दे सकता है फ्यूचर में। तो, तो वीडियो को अंत तक देखना, जानेंगे इसके profit and loss, share holding pattern, stock को हमें बाय करके चलना चाहिए इस प्राइस में या नहीं चलना चाहिए, राइट, और मुझे ये पर्सनली क्यों अच्छा लगता है। दोस्तों ये सब चीज़ें रिवील करने से पहले आपके साथ छोटा सा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट शेयर कर देता हूँ जिसको आपको फॉलो करना चाहिए अगर आप मेरे वीडियोस देखते हो। तो यार ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, इनको ध्यान रख लेना अगर आप मेरे वीडियोस को फॉलो करते हो। सबसे पहला जो पॉइंट रहेगा वो पॉइंट है इतना पैसा लगाओ जो आप खोने में दर्द ना हो। जो सेकंड पॉइंट है वो है, ये है अगर पैसा नहीं है और लॉस नहीं करवाना तो वीडियो को पूरा देख के जाना। ये चौथा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर स्टॉक हमारे दिए हुए प्राइस से 10% ऊपर चले जाए तो बाय मत किया करो। ये मेरा एक रूल है, इसको डेफिनेटली फॉलो कर लेना। और patience is the key in investing. और जो फाइनल पॉइंट है दोस्तों, ये पॉइंट उनके लिए है जब हमारा स्टॉक थोड़ा ऊपर जाता है, आने के बाद जब नीचे भी आता है लोअर सर्किट में तो लोग डरते हैं। तो मैं एक उनके लिए एक लाइन बोलना चाहूँगा, हमेशा इस लाइन को याद रखना, मार्केट में डर नहीं रिस्क काम करता है, मार्केट में डर नहीं रिस्क काम करता है। तो आपको अपना रिस्क पता होना चाहिए। तो और दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैंने कुछ स्टॉक जो पेनी स्टॉक आपको पास में दिए थे, मैंने उसमें से आज भी एक और स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग कर ली है, उसमें उसमें भी हमें हंड्रेड परसेंट की return आ रही थी। तो देख लो वो स्टॉक कौन सा है। तो दोस्तों जैसे महाकॉप को आपको पता है हमें अच्छी return आ रही है इसमें, और आर एल एफ एल ये स्टॉक में हमें ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट की return आ चुकी है। तो आज मैंने इसमें हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट बुक कर लिया है, हमने इन्वेस्टमेंट कैपिटल विड्रॉ कर ली है, बाकी मैंने प्रॉफिट मैं वेट करूंगा अपने टारगेट के लिए जो मैंने आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट किया था। तो देख लो स्क्रीन में आपको दिख जाएगा वीडियो। और अलका में भी हमें ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट की return आने वाली है, तो आप चाहो तो इसमें प्रॉफिट बुक कर सकते हो, लेकिन मैं तो हंड्रेड परसेंट का वेट करूँगा इसमें। चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं आज के हमारे पेनी स्टॉक की तरफ। तो दोस्तों आज का जो पेनी स्टॉक है khoobsurat ltd है, bse में लिस्टेड कंपनी है और मार्केट कैप 2.5 करोड़ के आसपास का है। करंट प्राइस 19 पैसे चल रहा है, राइट। और आपको डेफिनेटली 19 पैसे में एक स्टॉक कल मिल जाएगा। अभी चार्ट के माध्यम से समझाऊंगा कि क्यों आपको उस स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए, तो अंत में देख लेना। उसमें आपको एक टेक्निकल चीज़ भी शेयर करूंगा चार्ट के माध्यम से, और शेयर होल्डिंग पैटर्न का एक सीक्रेट वो चीज़ शेयर करूंगा जो मैं रीड कैसे करता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न को, तो वो भी देख लेना। और बुक्स के अकॉर्डिंग इसकी वैल्यू काफ़ी अच्छी है, मतलब अंडर वैल्यूड है स्टॉक, बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है स्टॉक अभी। दोस्तों company almost debt free company है, और जैसे मैंने बताया स्टॉक अपने बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। दोस्तों अब लेके चलता हूँ उसके क्वार्टरली प्रॉफिट की तरफ। तो दोस्तों क्वार्टरली प्रॉफिट मैंने खोल रखे हैं, ये आप प्रॉफिट आपको दिख रहे होंगे, तो देख सकते हो दोस्तों जो कंपनी है वो कभी तीन लाख, कभी तीन लाख का प्रॉफिट, कभी दो लाख का प्रॉफिट, कभी एक लाख का प्रॉफिट शो करते रहती है। जैसे जून में इन्होंने एक लाख के आसपास का प्रॉफिट शो किया था और सितंबर में भी इन्होंने एक लाख के आसपास का माइनस में शो किया था। तो कहने का मतलब कि प्रॉफिट अप्स एंड डाउन होते रहते हैं, कांस्टेंट प्रॉफिट इसके नहीं है, इसी वजह से इसका प्राइस में मूवमेंट ज़्यादा नहीं आती है। अब इसमें ये जो आपको लाइन दिख रही होगी या 2017 में मैंने ये ड्रॉ कर रखी है, तो दोस्तों देख सकते हो 2017 में इसका जो प्रॉफिट था वो आठ लाख के आसपास आया था। तो अगर आप चार्ट में जाके देखोगे तो इस समय जब इसका प्रॉफिट एट लाख आया था दिसंबर के महीने में, तो जो स्टॉक था, अभी आपको चार्ट स्क्रीन में दिख जाएगा, स्टॉक ने ऑलमोस्ट बीस पैसे से पचपन पैसे की जंप की थी, मतलब ऑलमोस्ट स्टॉक आपका ढाई गुना हो गया था। तो समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? मैं ये कहना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर फ्यूचर में गलती से गलती से स्टॉक ने तीन से चार लाख का प्रॉफिट दे दिया तो ये स्टॉक डेफिनेटली रॉकेट हो सकता है। दोस्तों इसमें जो एक नेगेटिव पॉइंट है वो है इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बार इसका देख लो आप, इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न थोड़ा नेगेटिव है। नेगेटिव मतलब जो प्रमोटर की होल्डिंग है मात्र नाइन परसेंट के आसपास होल्डिंग है प्रमोटर्स की, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो इसमें प्राइवेट कॉर्पोरेट बॉडीज इसमें ट्वेंटी सेवन परसेंट है और पब्लिक इसमें सिक्सटी थ्री परसेंट है। तो दोस्तों आप बोलोगे सर कि यार इसकी तो शेयर होल्डिंग पैटर्न इतना कम है, तो सर आप सजेस्ट क्यों कर रहे हो? देखो अब आपको मैं एक, एक चीज़ एक्सप्लेन करता हूँ। अब एक चीज़ एक्सप्लेन ये करता हूँ, ये आपको एक प्रो टिप दे रहा हूँ, ठीक है, जो मैंने ऑब्जर्व करी है, अगर आपने करी नहीं करी देख लेना। स्टॉक में प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम है, मैं भी टोटल एग्री कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन एक चीज़ को नोटिस करो कि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है ना, लगातार तीन सालों से, थ्री ईयर्स से सेम है, और जो तीन साल से जो स्टॉक का प्राइस है ना वो भी एकदम कांस्टेंट है, मतलब उन्नीस पैसे और बीस पैसे ही है तीन सालों से। तो कहने का मतलब है ना प्रमोटर की होल्डिंग में कुछ कमी आई है, सेम है, और ना प्राइस में कुछ कमी आई है, प्राइस भी सेम है। तो कहने का मतलब क्या है कि दोनों चीज़ जब कांस्टेंट होती है तो आप उसको बाय करके चल सकते हो, ये मेरी स्ट्रेटजी है, राइट। और आप बोलोगे सर आपने पास में बहुत सारे स्टॉक ऐसे बोले हैं जिनमें शेयर होल्डिंग पैटर्न डिक्रीज हो रही है, हमें उसको बेच के चलना चाहिए, राइट, मैंने बोला है। तो मैंने किसके बेसिस में बोला है, मैंने वो बोला होता है किसके बेसिस में, चार्ट के बेसिस पे। उसमें क्या होता है, प्राइस लगातार गिर रहा होता है और प्रमोटर्स भी अपनी होल्डिंग बेच रहे होते हैं, तो यहाँ पर दोनों एक पैरेलल चल रहे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी गिर रहा है, मतलब प्रमोटर अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, प्राइस भी गिर रहा है, तो दोनों चीज़ें एक साथ चल रही है, तो आपको डेफिनेटली स्टॉक को एग्जिट करना चाहिए। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, इस स्टॉक में प्राइस कांस्टेंट है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी कांस्टेंट है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर इसको बाय करके चलना चाहिए। ये डेफिनेटली एक, एक यहाँ से बाउंस कर सकता है उन्नीस पैसे से। तो ये एक छोटी सी स्ट्रेटजी होती है जो मैं यूज़ करता हूँ अपने के लिए, ठीक है। तो ये जो मैंने स्क्रीनशॉट निकाला है आपको बता देना चाहता हूँ, ये मैंने निकाला है इनके पीडीएफ फाइल है पूरी, ये पूरी सौ पेजेस की पीडीएफ फाइल है, आप चाहो तो रीड कर सकते हो, उसमें सब कुछ लिखा हुआ है। मुझे जो बेस्ट लगा मैंने आपको बतला दिया उसमें से। और एक और बार ऐड करना चाहूँगा शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में।
तो महाकॉप जो हमें 200 परसेंट की return दे रहा है, उसका share holding pattern almost same ही था, उसमें भी प्रमोटर्स बहुत कम थे, तेरह परसेंट की उनकी होल्डिंग थी और आज वो स्टॉक टू हंड्रेड परसेंट अप है। तो ये आपको जो प्रो टिप दी है शेयर होल्डिंग पैटर्न की, उसको डेफिनेटली फॉलो करना, वो आपको हेल्प करेगा। तो अब आप बोलोगे सर ये स्टॉक उन्नीस पैसे में चल रहा है, आप कैसी बातें कर रहे हो कि ये स्टॉक आपको अच्छी return दे सकता है? तो अब मैं आपको बताता हूँ क्यों, और इसके टारगेट क्या है वो भी आपको बतलाऊंगा मैं। तो देखो भाई, ये स्टॉक एक साल से, पहले तो एक साल से आप देख सकते हो उन्नीस पैसे के आसपास और बीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और लगातार दो साल से इसी रेंज में ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हो दो हज़ार अठारह से लेके काफ़ी बड़ा ये रेंज है, दो हज़ार अठारह से लेके दो हज़ार बीस तक। तो एक स्टॉक कभी भी इतने बड़े रेंज में कभी इतने लंबे समय तक ट्रेड नहीं कर सकता, इस बात को ध्यान रख लो। या तो वो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करेगा या वो नीचे की तरफ करेगा। नीचे तो मुझे लगता नहीं स्टॉक करेगा, लेकिन ऊपर की तरफ ही करेगा। अब उसके दो रीजन है ऊपर की तरफ क्यों करेगा। सब दोस्तों सबसे पहला रीजन स्टॉक का ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ क्यों करेगा है कि खुद सोचो, कंपनी ऑलमोस्ट एक लाख, दो लाख, तीन लाख का प्रॉफिट दे रही है, ज़्यादा बड़े प्रॉफिट नहीं होते, कभी लॉस होता है कभी प्रॉफिट होता है, राइट। ये सब होने के बावजूद भी कंपनी के प्रमोटर्स इसके इंसॉल्वेंसी फाइल क्यों नहीं करते हैं? सोचो, मैंने इसका सर्च मारा, इसकी अभी तक इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं हुई है। तो सोचो प्रमोटर्स को सबसे आसान तरीका क्या है, इंसॉल्वेंसी फाइल कर दे, कंपनी बंद, सब कुछ बंद फिर, है ना। इंसॉल्वेंसी फाइल क्यों नहीं करती? कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा कि कंपनी के जो प्रमोटर्स है, जो अभी तक इन्होंने इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं करी है, और जो 9.25% प्रमोटर्स है, इनको बिलीव है, इनको बिलीव है कि भाई इनको ट्रस्ट है, फेथ है कि डेफिनेटली स्टॉक का प्राइस रॉकेट हो सकता है। जो लगातार दो साल से एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है, दो साल से एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो इनको खुद बिलीव होगा, लग रहा होगा कि हाँ भाई ये यहाँ से भी रॉकेट हो सकता है, इसलिए इन्होंने अभी तक इंसॉल्वेंसी फाइल नहीं करी है, पहली बात तो। और दूसरी बात क्या है दोस्तों, कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। कंपनी आपको कभी एक लाख का प्रॉफिट देती है, कभी दो लाख का देती है। इट मीन्स कंपनी के बुक्स में एटलीस्ट प्रॉफिट तो आ रहा है। आपको पता है निफ्टी फिफ्टी में इतनी अच्छी अच्छी कंपनियां हैं जो माइनस हज़ार करोड़ का लॉस देती है, लेकिन ये कंपनी एटलीस्ट एक लाख का प्रॉफिट तो शो कर रही है बुक्स में, काफ़ी बड़ी बात होती है, राइट। तो भाई इसी वजह से मैं कह रहा हूँ, मेरे हिसाब से स्टॉक आपको एक अच्छा return दे सकता है फ्यूचर में। मेरा जो इसके टारगेट रहेंगे, इसके टारगेट आपको बता देना चाहता हूँ। मेरा जो फर्स्ट टारगेट देखो, अगर आप उन्नीस पैसे बीस पैसे में आपको डेफिनेटली मिल जाएगा, राइट। अगर आप कल बिट डालोगे कल भी मिल जाएगा, परसों भी आपको मिल जाएगा, आपको बिट डालना पड़ेगा बस, उन्नीस पैसे में आराम से मिल जाएगा। तो हमारा जो स्ट्रैटेजी रहेगी, फोर्टी पैसे में हम करेंगे प्रॉफिट बुक पहले इसमें वन एक्स का प्रॉफिट बुक, मतलब अपनी इन्वेस्टमेंट कैपिटल विड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हम वेट करेंगे साठ पैसे के ऊपर ये क्लोज कर दे, क्योंकि पचास और साठ पैसे इसका एक रेजिस्टेंस एरिया है। अभी आपको चार्ट में दिखा दूंगा, तो ये पचास पैसे इसका एक रेजिस्टेंस एरिया है। तो जब इसके ऊपर क्लोज कर देगा, फिर हम वेट करेंगे इसको कम से कम एक रुपये पचास पैसे आज के आसपास के टारगेट के लिए। तो आराम से यहाँ से आपको ये मेरे हिसाब से भाई आराम से वन थाउजेंड परसेंट की return दे सकता है मेरे हिसाब से। और मेरे सच बताऊँ तो अगर ये स्टॉक अगर इस स्टॉक ने एक रुपये बीस पैसे के ऊपर अच्छी खासी क्लोजिंग कर देता है, उसके बाद जो टारगेट है वो काफ़ी बड़े निकल के आते हैं। वो अगर आपको अभी बताऊंगा तो आप शायद बोलोगे यार क्या बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, राइट। तो भाई इस वीडियो में इतना ही। मेरे हिसाब से स्टॉक में आप पैसा लगा सकते हो, उन्नीस पैसे का चल रहा है, खोने के लिए कुछ नहीं है, एक आपको अच्छी return बना के दे सकता है। प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, शेयर होल्डिंग पैटर्न इतना अच्छा नहीं है। स्टॉक का प्राइस लगातार दो सालों से एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली एक ब्रेकआउट हो सकता है ऊपर की तरफ। और अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ वीडियो में कम से कम दस शेयर करके जाना। आप शेयर कर सकते हो किसी को भी, या तो व्हाट्सअप कर दो, या फेसबुक में शेयर कर दो, या टेलीग्राम में शेयर कर दो, या ट्विटर में शेयर कर दो, या इंस्टाग्राम में शेयर कर दो। और आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर और सब में फॉलो कर लेना, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.